तो ये है हमारे पास बिल्ड स्किल्ड कंपनी की एक drill machine और ये मेरे हाथ में आपको दिखाई दे रही है, अलग अलग तरह की बिट्स दिखाई दे रही हैं इस drill machine की। तो आज मैं आपको सही तरीका सिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको drill machine चलानी होती है और कैसे आपको ये जो बिट्स हैं इस drill machine में प्रॉपर तरीके से लगानी होती है, क्योंकि अगर आपकी drill machine में जो बिट है वो सही तरीके से अगर नहीं लगती है तो आपकी जो drill machine है वो चलते समय अटक भी सकती है और दूसरी बात, drill machine की जो बिट है वो चलते समय खुल भी सकती है। उसके अलावा drill machine के ख़राब होने का ख़तरा यहाँ पर ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आज सही तरीका इस वीडियो में अच्छे से आपको समझाने वाला हूँ। मेरा नाम है संजू, आप देख रहे हैं learning Baba. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। ये है हमारे पास बिल्ड स्किल कंपनी की drill machine. अगर आप इसे परचेज़ करना चाहें बहुत ही सस्ते दामों में, आपको नीचे link दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप इसे आराम से परचेज़ कर पाएंगे। और ये है दोस्तों इसकी एलन की, जिसकी हेल्प से हम बिट को कसते हैं या खोलते हैं। उसके अलावा ये अलग अलग तरह की बिट्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है और ये एक बिट है जिसके थ्रू हम लोग दीवार में छेद करते हैं और ऐसे ही यहाँ पर लोहे में छेद करने के लिए ये पतली बिट्स दे रखी हैं, लकड़ी में छेद करने के लिए भी यहाँ पर आपको बिट्स मिल जाती हैं। तो अब इनको कसना कैसे है, कैसे इसमें फिट करना है, वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। तो देखिए सिंपल क्या करना है आपको, सबसे पहले तो इस एलन की को यहाँ पर रखकर ऐसे करके आपको उल्टा घुमाना है। जब आप इसे उल्टा घुमाएंगे और तो आप देखेंगे कि ये जो यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, ऐसे घुमाते जाएंगे आप तो ये यहाँ पर ये देखिए जो होल है ये बड़ा हो जाएगा। अब इसमें क्या करना है आपको, जो भी बिट आपको फंसानी है तो इस बिट को इस तरीके से देखिए, इतना इसके अंदर यहाँ पर देखिए इतना ये गैप होता है यहाँ पर कि इसके बाद जो है यहाँ पर देखिए चूड़ियाँ स्टार्ट हो जाती हैं। तो इस गैप के अंदर ही अंदर आपको यहाँ पर फंसाना है, ज़्यादा इस चूड़ी को अंदर नहीं लेना है, ठीक है। तो इतनी गहराई तक आपको ऐसे करके इसे फंसा देना है। उसके बाद इसे रिवर्स तरीके से दोबारा से आप इसे कसते जाइए उल्टा घुमा के, और ये देखिए इतना कसने के बाद ये थोड़ा सा फिट हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, इस एलन की को हाथ में लेना है और एलन की को हाथ में लेने के बाद आपको इस तरीके से इसे राइट डायरेक्शन में इस तरीके से आपको घुमाते जाना है इसको, और ऐसे अलग अलग मोड पे आपको इसे टाइट करना है। तो पूरी ताकत के साथ इसे ऐसे घुमाते हुए टाइट करना है और जैसे जैसे आप इसे टाइट करते जाएंगे ये परफेक्ट तरीके से टाइट हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, अभी आपकी ये drill machine पूरी चलने के लिए तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो आप किसी भी चीज़ में इसे होल कर सकते हैं। तो अब मैं आपको इसकी हेल्प से होल करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको दीवार पर इसे चलानी है। अगर ये ढीली रह गई तो वो चलाते समय ये जो है दीवार में फंस जाएगी और ये drill machine निकल जाएगी, और हो सकता है कि ये दीवार में फंस जाए और drill machine रिवर्स ना हो पाए तो आपकी drill machine के जो ब्रश हैं वो भी ख़राब हो सकते हैं, धुआं नहीं छोड़ जाएगी ये drill machine और आपकी मशीन भी ख़राब हो सकती है। तो इसलिए सही प्रॉपर तरीका मैंने आपको बताया है, इसी तरीके से ही आप इसको फिट कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको दीवार में इसे छेद करके दिखा। सबसे पहले तो आपको इस तरीके से इसे इलेक्ट्रिसिटी पे लगा लेना है, इसे ऑन कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर करंट आना शुरू हो गया है, यानी drill machine जो है स्टार्ट हो गई है। तो अब मैं drill machine से आपको छेद करने का तरीका बताता हूँ कि किस तरीके से आपको छेद करना है। देखिए सिंपली आपको ये जो राइट हैंड है इससे इसकी ग्रिप को इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पर ये बटन होता है, इसको प्रेस करेंगे तो ये drill machine जो है घूमना स्टार्ट कर देती है। तो इस तरीके से इसे ग्रिप पकड़ना है और इस उंगली से आपको इसे चलाना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, अगर मान लीजिए हमें यहाँ पर होल करना है, ठीक है, तो ये आपने ग्रिप पकड़ ली राइट हैंड से और जो लेफ्ट हैंड है वो कुछ इस तरीके से आपको ऐसे रखना है। चाहे तो आप ऐसे भी रख सकते हैं, जब टाइट आपको थोड़ा यहाँ पर ताकत लगानी होगी अंदर की ओर, ठीक है। और अब देखिए जब मैं इसको चलाऊँगा तो अंदर की ओर ताकत को मैं लगाऊंगा, ठीक है। तो ये देखिए, अब देखिए आपका जो होल है वो आसानी से हो गया है। अब एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें, वरना आपकी drill machine ख़राब हो जाएगी। जो मैं बात बता रहा हूँ उसका बहुत विशेष ध्यान रखें। जब आप मान लीजिए इसको चलाते हुए अंदर की साइड ऐसे ले जा रहे हैं, ठीक है, और आपका होल पूरा हो गया, तो कई लोग क्या करते हैं वहाँ पर ये बटन को छोड़ देते हैं और drill machine वहीं रुक जाती है। अब अगर ये रुक गई तो ये फंस जाएगी इसके अंदर, तो drill machine निकालना आपको दिक्कत आएगी और आपकी हो सकती है drill machine रिवर्स में, अगर रिवर्स का कंट्रोलर नहीं होगा इसके अंदर तो ये ख़राब हो जाएगी। सबसे बेस्ट तरीका ये है कि जब भी आप इसे चलाते हुए ले जा रहे हैं तो जब बैक इसको बाहर निकाल रहे हैं तो बैक भी आप चलाते हुए तुरंत निकाल लीजिए। जैसे इस तरीके से अगर घूम रही है drill machine तो ऐसे करके इसे बाहर की साइड बैक करते हुए निकाल लीजिए। जैसे आप चलाते हुए इसे डाल रहे हैं वैसे ही चलाते हुए तुरंत इसे निकाल लीजिए। अगर वैसे खींचेंगे ना तो ये पक्का 100% ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको drill machine से छेद करने हैं किसी भी तरीके से, वरना आपकी drill machine ख़राब होने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।